नमस्ते दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज हम नेपाल में स्थिल जग प्रसिद पर्यतन स्थलों के बारे में जानकारी हासील करेंगे तो चलिए दोस्तों नेपाल की सेर करें भारत के प्रसिद पर्यतन स्थलों की सेर करने के लिए श्री समर्थ नाना तुसके श्री प्रदीत कुंजीर सर और श्री मकरंद सर से संपर्ट करें मुबाइल नमबर 9405815564 और 9730445409 लुम्बेनी गौतम बुद्ध का जन्मस्थल लुम्बेनी नेपाल का एक प्रमुक धार्मिक तीर्थस्थल है जहां प्रिंस सिध्धार्थ गौतम जिन्होंने बौध धर्म की स्थापना की का जन्म हुआ था ये स्थल नेपाल के लुम्बेनी जिले में स्थित है और यहां गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था जिन्होंने बौध धर्म की धारा की शुरुआत की थी लुंबेनी स्थल का इतिहास बहुत प्राचीन है और यहाद बुद धार्मिक महत्व के साथ है यहाँ पर एक पत्थर पिलह है जिस पर गुप्त सामराज्य के समराट अशोक द्वारा बौध धर्म के प्रचार का संकेत है लुंबेनी का सुंदर प्राकृतिक वातावरन और शांती भरा माहौल यहाँ को एक महत्वपूर्ण धार्मिक और पर्यटन स्थल बनाते हैं यहाँ के जन्मस्थल पर्व मनाने के लिए दुनिय भर से लोग आते हैं और ध्यान और मेधाशिक्ती की खोज में वहाँ के विहारों में समय बिताते हैं लुंबेनी एक अत्यंत महत्वपूर्ण स्थल है जो बौध धर्म के अनुयाईयों के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व के साथ एक प्राकृतिक सौंदर्य का स्रोथ है जंगल सफारी ये राष्ट्री उध्यान और वन्यजीव संरक्षन क्षेत्र नेपाल की संजीव जैव विविद्ता का अनुभव करने और रोमांचक जंगल सफारी का आनन लेने का मौका प्रदान करते हैं सुनेश्चित करें की स्थानिय विद्यों की जाच करें, मान्यवर ओपरेटर्स के साथ अपनी सेफारिया बुक करें और पर्यावरन पर अपना प्रभाव कम करने के लिए जिम्मेदार पर्यटन अभियानों का पालन करें मनकामना केबल कार मनकामना तक पहुँचने के लिए यात्रिहरू काटमांडू शहर से शुरू कर सकते हैं और चेरिस में केबल कार स्टेशन की और अपना रास्ता बना सकते हैं, जहां से वे यात्रा के लिए टिकट खरीद सकते हैं केबल कार रोजाना चलती हैं, जो आगंतुकों को उनकी योजना के हिसाब से उनकी यात्रा की योजना बनाने की लागती है संकशेप में मनकामना केबल कार बस की तरह केबल एक परिवहन का साधन नहीं है, यह एक पावन और सुन्दर स्थलकी और एक द्वार है यह नेपाल के दिल में आध्यात्मिक्ता और आधुनिक्ता के साथ हमारी एक अनूठी अनुभव प्रदान करती है, जो इस यात्रा पर बरताव करने वाले सभी लोगों के लिए है थारू संस्कृती शो, नेपाल में संस्कृती की प्रदर्शनी में नेपाल के तराइक शेत्र में स्थित थारू समुदाई का सास्कृतिक रंगारंग उत्सब को थारू संस्कृती प्रसिद्ध नरुत्य किया जाता है ट्रिभूवन अंतरराष्ट्रीय हवाई अटदा, नेपाल का उड़ान केंड त्रिभुवन अंतरराष्ट्रिय हवाई अड़ा नेपाल की विभिन शहरों और विदेशी नगरों के साथ साथ कई अंतरराष्ट्रिय उड़ानों की सेवा प्रदान करता है यह अड़ा व्यापक तरीके से सुविधाय प्रदान करता है और यात्रीगन को आरामदायक और सुरक्षित यात्रा का अनुभव कराता है त्रिभुवन अंतराष्ट्रिय हवाय अड़ा नेपाल के एक प्रमुख यात्रा केंद्र के रूप में जाना जाता है और यह नेपाल के साथ ही विदेशी यात्रीगन के लिए भी महत्वपूर्ण है जो इसके माध्यम से नेपाल आते हैं माउन्ट एवरेस्ट, माउन्ट एवरेस्ट जो दुनिया की सबसे उची परवत शिखर है नेपाल का प्रमुख परवतिय पर्यटन स्थल है यहां परवतारोहन और अनुभवी यात्रीगन के लिए एक अद्वितिय और प्रेवनास्पत साहसिक अनुभव होता है पशुपतिनात्व मंदिर काठ मांडू में स्थित है और यह हिंदु धर्म का महत्वपूर्ण तीरत स्थल है यहां पर्यटक धार्मिक और आध्यात्मिक माहौल का आनन लेते हैं आध्यात्मिक अनुभव होता है समर्धनले माई सबत तृिस्त यारिक अनियां अभी श्यवला बस देल समर आपन पतु है पुष् flame आपरुसुपतिना उतला शिक्रेपरूBO निट्रसिक करसें तंदे में। 열심히 sto up थो मुसुकंति अर्ष्ण है कравका दो आत का म 안et tinga सब्टरा जगता स्रीक का प्रतिश्थान वाधापुरीन के सौजन्य से प्राप्त हुआ है, हमारा चैनल उनका आभारी है दोस्तों अगर यह विदियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक शेर किजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब किजिए विदियो अंतक देखने के लिए आपका धन्यवाद